स्वागत है आप सबका हमारे चैनल astrophilic Jay पर और वन के सब्सक्राइबर के लिए आप सबका दिल से शुक्रिया। एक फिल्म बनाने के लिए बहुत मेहनत लगता है, पर हम सब पर्दे के आगे के व्यक्ति के बारे में तो जानते हैं, पर पर्दे के पीछे रहकर फिल्म बनाने में जो अहम सहयोग करता है उन सब के बारे में नहीं जानते हैं। ऐसा ही एक सच्ची कहानी लेकर आज इस चैनल पर मैं आया हूँ। शायद जिस शख्स के बारे में हम सब आज जानेंगे उसके मदद के बिना मानवता शायद चांद पर नहीं गए होते। वैसे तो चांद पर फर्स्ट टाइम तीन शख्स गए थे और उनके बारे में तो हम सब जानते हैं। वो है नील आर्मस्ट्रांग, माइकल कोलिंसन और बज एल्ड्रिन जूनियर। अपोलो 11 के moonmission में Neil Armstrong, Buzz Aldrin lunar module में बैठकर चांद के सतह पर उतरे और माइकल कोलिंसन अपोलो 11 के कमांड मॉड्यूल में बैठकर चांद के ऑर्बिट के चक्कर लगा रहे थे। पर क्या आप सब जानते हो इन तीनों नाम के अलावा और एक नाम है जिनकी मदद के बिना शायद ये तीनों सेफली चांद पर नहीं गए होते। मैं बार-बार एक शख्स के बारे में यहाँ बात कर रहा हूँ। उन्होंने एक ऐसा सॉफ्टवेयर का कोडिंग किया है जिसे अपोलो गाइडेंस कंप्यूटर AGC में इंस्टॉल किया गया था। अपोलो गाइडेंस कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर था जिसके मदद से हमारे एस्ट्रोनॉमर एक दूसरे से बात कर सकते थे और अपना संदेश पृथ्वी पर सेंड कर सकते थे, और उसी कंप्यूटर के वजह से मानवता चांद पर गया। और उस कंप्यूटर को बनाने में 400 लोगों का एक टीम था और उस बड़ा टीम का हेड 24 वर्षीय लड़के margaret हैमिल्टन थी। अपोलो 11 moonmission में सिर्फ इतना ही योगदान उनका नहीं है, उन्होंने अपोलो 11 moonmission के लिए दिन रात एक करके खुद से ही एक सॉफ्टवेयर का डिजाइन किया, error detection and recovery mode, जब उनका 2 वर्षीय बेटी था। जब वो error detection and recovery mode software पर काम कर रहे थे, वो अपने बच्ची को लैब में ले आते थे और उन्हें लैब में ही सुलाते थे। उस समय तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इतना डेवलप्ड भी नहीं था और न कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के बारे में जानते हैं। margaret हैमिल्टन ने ही अपना काम को नाम देने के लिए एक नया टर्मिनोलॉजी का प्रयोग किया, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। तो आइए जानते हैं margaret हैमिल्टन की जीवन बदल देने वाली कहानी और इस वीडियो में हम सब अपोलो मिशन से संबंधित अहम जानकारी को जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल astrophilic Jay को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे के आइकन को दबा दो, इससे आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। margaret हैमिल्टन का जन्म 17 अगस्त 1936 में पोली इंडियाना यूएसए में हुआ था।
इंडियाना के अर्लहम कॉलेज में गणित और दार्शनिक का अध्ययन करते हुए वो जेम्स हैमिल्टन से मिले और बाद में उन्होंने एक दूसरे से शादी कर ली। उन्नीस सौ अट्ठावन में ग्रेजुएशन करने के बाद उन्होंने थोड़े समय के लिए हाई स्कूल में मैथमेटिक्स के प्रोफेसर के रूप में काम किए। उसके बाद margaret अपने हस्बैंड के साथ बोस्टन चले गए। बोस्टन जाके उन्होंने MIT Massachusetts Institute of Technology में नौकरी करने लगी, जबकि उनके पति हार्वर्ड में चले गए। मीट में उन्होंने मौसम की भविष्यवाणी करने के लिए प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर शुरू किया और मौसम विज्ञान में स्नातकोत्तर कार्य किया।
ड्रेपर लैबोरेटरी हैमिल्टन फिर मीट में चार्ल्स स्टार्क ड्रेपर प्रयोगशाला में शामिल हो गए, जिसने अपोलो स्पेस मिशन पर काम किया। ड्रेपर लैबोरेटरी में हैमिल्टन को प्रोग्रामर के रूप में लाया गया था, पर उसको सिस्टम डिजाइनर के रूप में काम करना पड़ा। वो ल्यूनर मॉड्यूल और नेविगेशन सिस्टम के लिए जितने भी सॉफ्टवेयर बनाने थे सबका कमांडिंग हेड थी। उसके बाद अपोलो और स्काईलैब के लिए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम का हेड भी बने। हैमिल्टन का टीम इन फ्लाइट सॉफ्टवेयर विकसित करने के लिए जितने भी जिम्मेवार सॉफ्टवेयर थे, जिसमें Apollo command module, lunar landing, उसके बाद स्काईलैब के लिए विभिन्न विशिष्ट वैज्ञानिक द्वारा डिजाइनिंग किए गए एल्गोरिदम शामिल किए थे। उसकी टीम के एक अन्य हिस्से ने सिस्टम सॉफ्टवेयर का डिजाइन और विकसित किया। उन्होंने खुद से ही error detection and recovery software design करा। उन्होंने ये कार्य तब किया जब सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इतना फेमस भी नहीं था। अपोलो 11 अगर margaret हैमिल्टन का special design error detection and recovery software नहीं होता तो अपोलो 11 चंद्रमा के सतह पर नहीं उतर पाता। हुआ कुछ ऐसा कि चंद्रमा के सतह पर उतरने से ठीक तीन मिनट पहले एस्ट्रोनॉट सबको स्क्रीन पर अलार्म बजने लगे और एरर के संकेत देने लगे। पर margaret हैमिल्टन के सिंगल हैंडली बनाया हुआ सॉफ्टवेयर में एक स्पेशल टाइप का सिस्टम था, जिसे कहते हैं प्रायोरिटी डिस्प्ले। उसमें ऐसा किया गया जा सकता था कि जो डिस्प्ले एस्ट्रोनॉट के पास है उसे इग्नोर करके अगर पृथ्वी पर के साइंटिस्ट चाहे तो अपना संदेश दिखा सकते थे उस स्क्रीन पर। हैमिल्टन के बनाए हुए error detection and recovery software के मदद से एस्ट्रोनॉट को गो और नो गो का सिग्नल दिया जा सकता था। नासा के साइंटिस्ट सब ये समझ चुके थे कि ये एरर है और पृथ्वी पर से संदेश भेजा कि आप सब चंद्रमा के सतह पर उतर सकते हैं।
उसके बाद नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्ड्रिन ने चंद्रमा के सतह पर उतरे। और इस तरह margaret हैमिल्टन की वजह से मानवता फर्स्ट टाइम सेफ्टली चांद पर उतरे। हे दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल astrophilic Jay को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नमस्कार।